नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। कैसे हो? आशा करते हो सभी लोग ठीक हो। तो धनतेरस में कुबेर महाराज की भी पूजा होती है। तो कुबेर महाराज की पूजा होने में सबसे मेन महत्व ये होता है कि कुबेर महाराज की जो पोटली है वो कैसे बनाए जो घर में धन की कमी और दरिद्रता ना हो। तो वो कुबेर महाराज की पोटली कैसे बना के उनको अर्पित करे। तो चले मैं अपनी वीडियो में बनाती हूँ। कुबेर लोक की मान्यता के अनुसार धनिया, हल्दी, कमल, गट्टा, कौड़ी और क्रिस्टल नमक, जिसको हम काला नमक या लाल लाल रंग नमक कहते हैं, उसको लाल रंग के कपड़े में बांधकर उसकी पोटली बना लें। फिर उसको जहां आपका मंदिर है वहां पे लक्ष्मी जी के पास ये पोटली वहां पे रख दें। और ये पोटली खास करके आप पहले तिजोरी में रखें। तिजोरी के बाद जहाँ भी आप पैसे रखते हो तिजोरी के अलावा वहाँ पे रखें। फिर ये पोटली आप लक्ष्मी माता को स्पर्श करें और उसमें सबसे जो हमने चीज़ें बताई हैं वो है, उसमें कुछ धन रखें, सिक्के का हो सकते तो सिक्के रखें, नोट ना रखें, सिक्के रखें। सिक्के रख के उसको लक्ष्मी माता का स्पर्श कीजिए। उसके बाद अपना जहां आपका कारोबार चल रहा है, जहां आप धन रखते हैं, जहां आपकी अलमारी है, वहां पे रखें। उसके बाद उसको दो दिन के लिए वहां पे छोड़ दे और उसके बाद कुबेर महाराज को अर्पित कर दे। धन की पोटली कैसे बनाएं? पहले मैंने बनाई थी महाराज की पोटली, अब धन की पोटली कैसे बनाएं वो बताती हूँ। घर में इस प्रकार कुबेर की पोटली बनाएं, कभी नहीं होगी जो धन की कमी। धन की कमी की जो पोटली जो कैसे बनती है कि आप एक वो ले लें, क्या कहते हैं, लाल रंग का कपड़ा ले लें, उसमें रखें सुपारी, लौंग, इलायची, बड़ी इलायची, मिश्री, पुष्प और केसर, ये डाल के धन की पोटली बना दे और कुबेर महाराज को अर्पित कर दे। ऐसा आप पोटली उनको अर्पित करने के बाद आपने दिवाली पूजन के बाद उस पोटली को उठाएं। वो पोटली उठाकर कोई ऐसी जगह, गुप्त जगह पे रख दें जहां आपके घर में सिर्फ उस इंसान को पता हो जिस इंसान ने वहां पे वो पोटली बना के रखी है। उसके बाद वो पोटली बनाकर आप चारों कोनों में ए, मतलब उस पोटली को अर्पित करें। उसमें से जो आपने इलायची डाली है या आपने कोई उसमें से लौंग डाला है, एक एक दाना निकाल के उसको बाहर निकाले, या आप चाय पीते हैं या कुछ भी पीते हैं उसमें डाल के वो पी लें। तो ऐसे धन की पोटली कुबेर महाराज जी को अर्पित करें। तो ये थी छोटी सी विधि कि कुबेर महाराज को पोटली कैसे बना के अर्पित करें या धन की पोटली बना के कैसे अर्पित करें। इस तरह आप पोटली बना के आप अपने मंदिर में अपनी लक्ष्मी माता जी के पास रख सकते हो। तो आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। नमस्कार, जय माता दी।